नमस्कार साथियों। साथियों, अगर आप चाहते हो कि एक ऐसा पौधा जो सजावटी हो, Air Purifier हो, वायु शोधक हो, humidifier हो, हवा को फिल्टर करता हो, ऑक्सीजन के प्रवाह को बढ़ा देता हो, प्रदूषण मुक्त कर देता हो घर को, ताजी हवा देता हो, हरियाली को बढ़ाता हो, हमारे मूड को बेहतर कर सके, तनाव को कम कर सके और जिसका रख रखाव बहुत कम हो, जिसे उगाना आसान हो और आसानी से नर्सरियों पे मिल जाए, हमारे लिए सकारात्मक ऊर्जा, समृद्धि, सौभाग्य का स्रोत हो, घर में खुशियों को आमंत्रित करे, तो वो पौधा, वो परफेक्ट प्लांट फॉर पीपल्स के लिए है पोथोज। तो पोथोज को अपने घर में अगर ये सारी चीज़ें, खुशियाँ आपको चाहिए, समृद्धि चाहिए, सौभाग्य चाहिए, मूड और तनाव को ठीक करने वाला पौधा चाहिए, तो बेस्ट प्लांट मैं कहूँगा वो है कम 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 रख रखाव वाला, लो मेंटेनेंस वाला पौधा पोथोज, यानी कि money plant. और उसमें भी अगर वैरायटीज़ वाइज बात करें, हम किस्मों की बात करें, तो सबसे बढ़िया है जो ये आप सामने देख रहे हैं ना, golden pothos. ये मेरे यहाँ पे एक पौधा मैं लाया था और अब हर जगह ये रखा हुआ मिल जाएगा। उसी से हमने कटिंग लगा लगा के देखिए ये सीढ़ियों में रखा हुआ। इस पौधे के लिए सबसे एक बात, सबसे मुख्य एक टिप है कि इसको indirect bright sunlight चाहिए और ये ऐसे स्थान पर हो जहाँ ये एरेशन अच्छा हो, हवा मिलती रहे। बंद, एकदम बंद कमरे में जहाँ हवा ना आती हो वहाँ इसे थोड़ी मुश्किलात सामने आती है। इसका जो बोटेनिकल नाम है वो है epipremnum aureum. तो epipremnum aureum को Devil's Ivy भी कह देते हैं। किसको, इसको मारना आसान नहीं है। golden pothos भी कहते हैं। हार्डी क्लाइंबिंग प्लांट है, moss stick के सहारे बढ़ता है, बहुत पॉपुलर है। इसके यूनिक ग्रीन और येलो कलर के कारण ये मशहूर है और वेरी इजी टू केयर है। hanging basket में बड़ा अच्छा चलता है और इसको माना जाता है कि ये लक को लेके आता है और घर में ब्राइट indirect लाइट चाहिए।
और इसको पानी सप्ताह में मिट्टी के अनुसार एक या दो बार पानी दे दीजिए। और उर्वरक इसमें माह में ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र माह में एक बार दे दीजिए। बहुत ज़्यादा इसकी आवश्यकताएँ नहीं है तो ये पौधा हमारा बहुत ही अच्छा चलता है। इसमें एरियल रूट्स आती हैं और इंडोर प्लांट है ये। बस वहाँ पे इसको ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, नमी ये मिलती रहे, रोशनी indirect bright sunlight मिलती रहे, एरेशन की व्यवस्था हो तो ये बहुत ही अच्छा चलता है। ब्राइट सनलाइट इसको चाहिए, indirect bright sunlight इसको चाहिए, तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट चलता है। जैसे हमारे यहाँ पे ये सीढ़ियों में रखा हुआ है, तो यहाँ पे क्योंकि इसे एरेशन भी मिल रही है, लाइट भी, ब्राइट लाइट भी मिल रही है और indirect bright light मिल रही है इसको, तो ये यहाँ अच्छा चल रहा है। कुछ हमने ऊपर की तरफ जो रखे हुए हैं उनमें देखेंगे तो येलो कलर ग्रीन इसके नीचे वाले के मुकाबले ज़्यादा है, तो डार्क में अगर थोड़ा रहता है तो ग्रीन कलर ज़्यादा हो जाता है और रोशनी की तरफ बढ़ता है तो ये येलोइशनेस ले लेता है ज़्यादा। तो ये पौधा बहुत ही बढ़िया पौधा है और अपने घर में उगाने के लिए ये परफेक्ट पोथोज है। दिल के आकार के पत्ते होते हैं, हरे और सुनहरे पीले रंग का मिश्रण लिए होते हैं। तेज़ी से बढ़ने वाला है, आठ फीट लंबा बढ़ जाता है, छः फीट छोड़ा था थोड़ा हो जाता है और क्लाइंबिंग नेचर है, किसी का भी सहारा लेके ये ऊपर बढ़ जाता है। और इसके बाद देखिए ये है हमारा snow queen, जैसा कि नाम है, ये highly variegated white with medium green, जो वेरीगेशन इसमें देखिए कि ग्रीन इसमें कम है और वाइट बहुत ज़्यादा कलर है इसमें। तो एकदम हरे पीले से हम अब आ गए हरे और सफ़ेद पे। तो snow queen ये जो वैरायटी है ये स्लो ग्रोइंग है, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल, हरा जो रंग होता है उससे क्लोरोफिल कम बनता है, भोजन कम बन पाता है। तो इसको मॉर्निंग की धूप अगर मिल जाए तो ऐसी जगह पे हमें रिपोर्ट रखना है इसको कि मॉर्निंग की धूप रख जाए, मिल जाए, लेकिन दोपहर की या शाम की धूप इसको नहीं चाहिए। ये भी बड़ा अच्छा है, ब्राइट indirect sunlight चाहिए इसको, तो इसमें हमें यही ध्यान रखना है। और इसे लगाना बड़ा आसान है, ये पोथोस जितने हैं कहीं भी कटिंग आपको मिल जाए, ये मैं देखे तोड़ के ले आया हूँ, मेरे एक रिलेटिव के घर पे ये लगा हुआ था, उसमें से इसकी एक टहनी तोड़ के ले आया हूँ और एक छोटे से पोट में एक डंडी का सहारा दे के इसको हमने लगा दिया है, मिट्टी के अंदर ही प्रोपेगेट इसको कर दिया है। और मिट्टी में क्या है, गार्डन सॉइल हमने ली, वेल ड्रेन मिट्टी बनाना है, वो गार्डन सॉइल लेके उसमें परलाइट हमने मिला दिया, सैंड मिला दिया और वर्मी कंपोस्ट मिला दिया, कुछ खाली जो नीम खली है वो हमने मिला दिया, कुछ फफूंदी नाशक दे के एक अच्छी सॉइल तैयार कर ली और उसमें इसको लगा दिया। तो देखिए ये कितना खूबसूरत अब लग रहा है ये पौधा। तो इस पौध, इस वैरायटी को भी जो snow queen है पोथोज की, इसको भी अपने घर पे हमें लगाना चाहिए। और तीसरी वैरायटी हमने जो लगाई हुई है अपने पोथोज की वो है N-Joy pothos. देखिए कितना सुंदर ये पौधा लगता है, छोटा सा। इसकी भी हम टहनी लेके आए और हमने एक छोटी सी बास्केट में इसको लगाया हुआ है और garden garden soil, sand, perlite, vermi compost, नीम खली और कुछ फफूंदी नाशक मिट्टी में मिला के इसको हमने लगा दिया है। और ये देखिए हमने इसको शेड में टांगा हुआ है, इस बास्केट को अपने हैंगिंग गार्डन जो है उसके शेड में इसको हमने लगाया हुआ है। और ये भी लगाना इसको चाहे पानी में लगा लीजिए या मिट्टी में इसकी कटिंग लगा लीजिए, एरियल जड़ें इसमें निकलती हैं, आप देख ही रहे हैं। देखिए इसकी भी हमने कुछ कटिंग्स ला के और एक ये देखिए बास्केट देख रहे हैं, इसमें जो हमने मिट्टी तैयार की हुई है गार्डन सॉइल में हमने सैंड और वर्मी कंपोस्ट मिला के, नीम खली और फंजीसाइड मिला के जो मिट्टी तैयार की है, जो हम कटिंग लाए हैं उनको इसमें लगा दिया है। और इसमें देखिए एरियल जड़े जो मैं बता रहा हूँ, एरियल जड़े आप इसको पानी में भी लगा सकते हैं। हर इसकी गांठ पे, नोड पे एरियल जड़ है, वहीं से काट के, गांठ के नीचे से काट के आप पानी में लगा लीजिए। ये क्योंकि हमारे पास पर्याप्त है इसलिए हमने ये बड़ी बड़ी कटिंग लगाई। अब छोटी छोटी कटिंग हर नोड के ऊपर से काट के लगा सकते हैं। तो ये हमने प्रोपेगेशन किया अपने इस एनजॉय हमारा money plant है उसका। अब ये देखिए हमारा स्नो snow queen जो है, snow queen को भी हमने propagation इसका उस सेम मिट्टी में छोटे छोटे गमलों में किया है। ये दोनों बड़े खूबसूरत पौधे हैं। इस तरह हमारे पास तीन वैरायटी इनकी है और ये तीनों वैरायटी घर के अंदर जहाँ भी रखी होती हैं, देख रहे हैं आप सामने कि जहाँ भी ये रखी होती हैं, अगर कोई व्यक्ति घर में प्रवेश करता है तो उसको अपनी ओर आकर्षित किए बिना नहीं रह सकती। ये आकर्षित करती हैं और घर के अंदर बहुत ही सुंदर लगती हैं। तो ये आज मैंने पोथोज की टॉप थ्री वैरायटीज़ जो मेरे यहाँ पे लगी हुई हैं उनके प्रोपेगेशन के बारे में, उनकी देखभाल के बारे में चर्चा की।